हम सब युगल रूप की आराधना करते हैं। वैसे तो दोनों एक ही हैं, लेकिन जीवों को, विशेष रूप से साधकों को आराधना हेतु, कृपा हेतु, दया हेतु वो परब्रह्म दो रूपों में प्रकट हैं। एक न्याय का रूप और दूसरा दया का रूप। महात्म्य भी आवश्यक है, जिससे हम अपराधों से बचते हैं, और हम लोगों को दया की परमावश्यकता है, जिससे हमारा साहस, हमारा उत्साह इस मार्ग में बढ़ता है, हमारा विश्वास दृढ़ होता है, श्रद्धा बढ़ती है, निष्ठा दृढ़ होती है। एक श्याम सुंदर है और दूसरी श्यामा है, हमारी आराध्या। एक ही है लेकिन दो रूपों में प्रकट हैं, एक राधा और एक कृष्ण। दोनों का स्वरूप एक ही है, कैरेक्टरिस्टिक्स, प्रॉपर्टीज, क्वालिटीज एक ही हैं। आपको दो रूप में दिख रहे हैं लेकिन सदघन है, चिदघन है, आनंद घन है, ये सिमिलैरिटी है। इनकी उपासना हम जैसे कलिमल ग्रसित जीव करते हैं ऐसा नहीं, इनकी उपासना करते हैं शिव स्वयं, महादेव भगवान कृष्ण और श्री राधा की उपासना करते हैं। श्री कृष्ण की उपासना शिव करते हैं, ये तो आप सब लोगों को पता है ना। दो नाम की उपासना, आराधना, रटना, जाप करते हैं शंकर राम। लेकिन जब कृष्ण अवतार होता है तो samadhi टूटती है और फिर कृष्ण के दर्शन हेतु नंदगांव पधार जाते हैं शंकर। यानी वो राम और कृष्ण में कोई भेद नहीं मानते, वो एक हैं। इसीलिए आगे भगवान शंकर जी ने सती को राधा कृपा कटाक्ष की रचना करते हुए राधा तत्व का वर्णन किया है।
मुनीन्द्र वृंद वंदिते त्रिलोक शोक हारिणी, प्रसन्न वक्त्र पंकज निकुंज भू विलासिनी, ब्रजेंद्र भानुनंदिनी ब्रजेंद्र सोनु संगते, कदा करिष्यसि हमा कृपा कटाक्ष भाजनम। भगवान शंकर कह रहे हैं कृपा कटाक्ष हे राधे रानी, तुम मुनींद्र योगींद्र द्वारा वंदित हो, त्रिलोक शोक हारिणी हो, त्रिताप का शमन करती हो, त्रिताप को मूल से नष्ट करती हो, उसका हरण करती हो, और वृषभानु की दुलारी हो, वृषभानु नंदिनी। और ऐसी भानु नंदिनी किशोरी जू को मैं हाथ जोड़कर भगवान शिव कह रहे हैं, आराधना करते हुए याचना करता हूँ कि हे कृपामयी, कभी मेरे ऊपर भी कृपा कटाक्ष कर देना। तो भगवान शंकर radha krishna की उपासना करते हैं, आराधक हैं, वो आराध्य हैं। तो ऐसा नहीं कि हम ही लोग करते हैं, भगवान शंकर उनकी आराधना करते हैं। शिव शुक सनकादिक किया करते हैं, जो हमारे आदर्श हैं। शुक कौन है? शुक है शुकदेव परमहंस। ये वही शुक हैं जो निकुंज में राधा और रसिक नागर के लाड़ित पालित हैं, बड़े लाडले हैं। राधा की सूचना कृष्ण को देते हैं, कृष्ण की सूचना राधा रानी को देते हैं, बिल्कुल अंतःपुर में रहते हैं। राधा रानी से सारी वार्तालाप होती है, राधा रानी के लाडले हैं शुक। ये तो राधा रानी ने आज्ञा दी, इसीलिए उन्हें प्रेम धर्म के प्रचार हेतु इस जगत में वेदव्यास जी के पास आना पड़ा, वरना ये वही शुक है।
तो शुक के भी आराध्य हैं श्यामा श्याम। सनकादिक चारों भाई, एक उम्र एक रस, ये भी आराधना करते हैं श्यामा श्याम के। कैसे आराधना करते हैं? तो श्री महाराज जी कह रहे हैं गावत आठों याम, आठों याम आठों प्रहर, और कोई काम नहीं, केवल उनके गुणावली का गान करना और नेत्रों से अविरल अश्रु बहाना, यही शिव शुक सनकादिक किया करते हैं, जो हमारे आदर्श हैं। ऐसे ही श्री महाराज जी कह रहे हैं साधक को आराधना करनी है। श्यामा श्याम की अलौकिक लीला जो नित्य गोलोक में हो रही है, लेकिन कभी-कभी भक्तों को सुख प्रदान करने के लिए धरा में अवतरित होते हैं प्रभु। और जब स्वयं गोलोक बिहारी श्री कृष्ण अवतरित होते हैं तो जीवों को परम सुख मिलता है। आज से पांच हजार वर्ष पहले धरा पर स्वयं गोलोक बिहारी श्री कृष्ण अपने परिकर सहित इस धरा पे आए और वो ब्रज प्रेम लुटाया, वो प्रेम रस लुटाया। और उस प्रेम रस को पाने के लिए बड़े-बड़े ज्ञानी अमलात्मा परमहंस दीवाने हो गए। रामावतार में भी यही हुआ, क्योंकि रामावतार भी जैसे द्वापर में पूर्णतम पुरुषोत्तम ब्रह्म स्वयं आए, रामावतार में भी श्री कृष्ण स्वयं राम बनकर आए। तो ज्ञानियों को परम सुख प्रदान किया, परमहंसों को प्रेमी बनाया, परमहंसों को श्री परमहंस बना दिया, ज्ञानियों को प्रेमी बना दिया। कैसे? अपनी कृपा से। मूरत मधुर मनोहर देखी, भयहु विदेह विदेह विशेखी।
राम और लक्ष्मण सामने से आ रहे हैं, वनवासी भेष है, क्या तेज है। और देखने वाला है कौन? विदेह राज जनक। और जनक क्या देख रहे हैं? तुलसीदास जी कहते हैं, मूरत मधुर मनोहर, मनोहर माने मन को हरने वाली। अरे जो परमहंस है उसके मन को कौन हर सकता है, फिर जनक जैसे। लेकिन आज घटना घट गई, कृपा कर दी प्रभु राम ने कि उस ज्ञानी ब्रह्मानंदी को प्रभु सुंदर लग रहे हैं। प्रभु उनके मन को, यानी वो मन वाले हो गए, जिसका अंतःकरण समाप्त हो चुका था, जो मन बुद्धि वाला नहीं, केवल आत्मा सत्ता रियलाइज करने वाला, सत्ता को अनुभव करने वाला, वो आत्मा राम जनक। वो कहते हैं ये कौन है जो मेरे मन को खींच रहा है। ये कृपा, ज्ञानियों पर कृपा, उद्धव जैसे परमहंस ज्ञानी पर कृपा। हे कृष्ण, मैंने ब्रज में जाकर उस अलौकिक प्रेम का राधा रानी की कृपा से आत्मसात किया है। मेरे रोम रोम में वो प्रेम बह रहा है। मैं जो तुम्हें कहता था कि रोते क्यों हो कृष्ण, आज मैं रोते रोते कहता हूं, हे कृष्ण तुम्हारे जैसा निष्ठुर कोई नहीं है। वो प्रेम की आचार्या, वो दिन रात तुम्हारे लिए आंसू बहाती हैं और तुम बहाने बनाते रहते हो, जाकर थोड़ा दर्शन नहीं दे सकते। ऐसा अलौकिक प्रेम ब्रज में बह रहा है, मुझ पर कृपा करो कृष्ण, मुझे विटप बना दो, मुझे उसी ब्रज में वृक्ष बना दो, लता बना दो, जड़ बना दो, पत्थर बना दो, ब्रज रेणु बना दो, तो भी मैं अपने आप को कृतार्थ मानूंगा। तो ज्ञानी भी प्रेमी हो रहे हैं। ब्रज धाम में ब्रह्मा एक पैर पे खड़े रहते हैं, तप कर रहे हैं, और तप करके क्या कहते हैं? मया तप्तम तपः पुरा नंदगोप ब्रज स्त्रीणाम पादरेणुपलब्धये।
मैं खड़ा हूं, कभी ब्रजांगनाओं की टोली इधर से गुजरेगी। वो ब्रजांगनाएं जो सर पे जल की मटकी, दही की मटकी, दूध की मटकी लेकर गुजर रही हैं, गांव की ग्वालिनें घूंघट काढ़े हुए भीतर ही भीतर गोविंद के लिए अश्रु बहाने वाली, इनकी पदरज पाने के लिए सृष्टिकर्ता ब्रह्मा एक पैर पे खड़े हैं कि ये गुजरेंगी तो धूल ही उड़ेगी और वो रज मुझे मिल जाएगी। ये साधारण ग्वालिनों की नहीं, ये साधारण नहीं है, ये गोपियां साधारण नहीं है। प्रेम पाने के लिए साधारण बनना होगा। प्रेम पाने के लिए इस पात्र को बिल्कुल साधारण, इसको सिंपल कहते हैं। मैं निर्मलता की बात नहीं कर रही हूं, सहजता की बात कर रही हूं। किसी भी बात का अहंकार ना हो, देहाभिमान ना हो, वरना प्रेम नहीं टिकेगा। प्रभु ने वेद की ऋचाओं को कहा, यदि वेद तुम स्वयं ज्ञान हो, यदि ज्ञान का अहम लेकर ब्रज में आओगे तो प्रवेशिका नहीं। उद्धव जैसे ज्ञानी यदि अपने ज्ञान का पिटारा लेकर ब्रज में आए तो फिर ज्ञान देना पड़ा, यानी यमुना जी में बहाना पड़ा ज्ञान को। तो ये ग्वालिने कौन है? ये वेद की ऋचाएं हैं। तो दूसरी ओर जिन्होंने रामावतार काल में वरदान मांगा है, कोई सिद्ध ऋषि मुनि है, अग्नि के पुत्र हैं, कोई नित्य सिद्धा है तो कोई साधन सिद्धा है, सब है। साधारण नहीं है ये गोपियां, लेकिन प्रेम का अर्चन करने के लिए, प्रेम को आत्मसात करने के लिए, प्रेम वीक्षण कैसे होता है, प्रेम का वर्षण कैसे होता है? जब हम सहज होते हैं तब प्रभु का हृदय पिघलता है और वो दया करके प्रेम वर्षण करते हैं। इसलिए यहां गोपियां बिल्कुल सरल बन गईं। उन सरल गोपियों के चरण रज को पाने के लिए विधि एक पांव में ब्रज में खड़े। ज्ञानी जन कहते हैं कि जब हम वृक्ष बन के खड़े रहेंगे और आप अनेक प्रकार की लीला करेंगे तो हम उसके साक्षी बनेंगे। कभी-कभी आप लीला के समय अपने अजानुलंबित बाहों से, अपने हस्त से हमारा स्पर्श कर लेंगे, कभी आलिंगित कर लेंगे, तो हम भूरी भाग्य मानेंगे अपना। तो ये ज्ञानियों की स्थिति है। ऐसा कमाल है श्यामा श्याम के आराधना में कि जिनकी गुणावली को सुनकर जो शुकदेव परमहंस समाधि में थे उनकी समाधि टूट गई। ऐसे सुंदर श्यामा श्याम के गुणावली का गान छिन्न छिन्न हम सबको करना है।